इश्क में मर जावा के आगे आने वाली कहानी काफी चौका देने वाली होने वाली है जी हाँ शो के आने वाल ट्रैक में आप कुछ ऐसा देखने वाले हैं जिसके बारे में आपने अभी तक सोचा भी नहीं होगा जहां एक तरफ आरोही अपने मकसद में होगी कामयाब तो वहीं दी भी पीछे नहीं हटेगा लेकिन आपको पूरी खबर बताने से पहले शो के चल रहे ट्रैक की बारे में बता देते हैं जहां दिखाया जा रहा है कि वेधिका इतनी मुश्किलों के बावजूद पहुंच जाती है अपनी मा के पास जहां वो प्रेस कॉन्फरेंस में सब के सामने सबूत दिखा देती है कि वही है रोमा की बेटी जिसके बाद आपने देखा कि कैसे ये सब देखकर आरो ही काफ़ता चौक जाती है और वो वेधिका को बचाने की करती है कोशिश लेकिन वो कुछ नहीं कर पाती जिसके बाद कहानी में आता है ट्विस्ट और एक बार फिर से रोमा हो जाती है बरबाद जहां उसका पॉलिटिकल करियर बरबाद हो जाता है और रोमा इसे देखकर काफ़ता गुसा हो जाती है और वो सारा गुस्सा दीप पर निकालती है जिसके बाद पृत्वी पहुंच जाता है वेदिका को लेकर रोमा के पास और अब आपको बता दे कि शो के आनवाल ट्रैक में आप और भी सारे धमाके देखने वाले हैं जहां आपको शो में काफिजरे टुस्टन टरंस देखने क को मिलेंगे तो वहीं दीप पहुंचने वाला है वेदिका को मारने जहां वह बंदूक लेकर वेदिका के पास पहुंच जाएगा और उसे मारने की करेगा कोशिश जहां खबर तो यह भी है कि अब आरोही बचाएगी वेदिका को जिसके बाद अब शो में आप आगे यह भ जोनों मिलकर जीच जाएंगे पूरा खेल ये सब जानने के लिब अच्छे मारे साथ फिलहालक माशुरूर मसतना ही और भी अपने फेवरिट इश्क में मर जाऊंस तो लेटेस अपडेट्स को जानने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूल है मारा चैनल टॉप निजस फर य झाल